दस जून की श्री में आप सबका स्वागत है। परमात्मा पिता कहते हैं कि अपने शुभ चिंतन की शक्ति से आत्माओं को चिंता मुक्त बनाने वाली शुभ चिंतक मणि भवा। शुभ चिंतन, हमारे संकल्प किस प्रकार के चलते हैं, किस क्वालिटी के चलते हैं, कितने ऊँचे वाइब्रेशन के चलते हैं, उसके द्वारा और आत्मा को भी असर पड़ता है। इसको हम समझेंगे एक उदाहरण के द्वारा जो परमात्मा हमें समझाते हैं। आज के विश्व में सब आत्माएँ चिंतामणि हैं। चिंतामणि, चिंता में ही अपना जीवन व्यतीत करने वाली। उन चिंतामणियों को आप शुभ चिंतक मणियाँ, परमात्मा हमें कह रहे हैं हम शुभ चिंतक मणियाँ हैं। हम बुरा संकल्प करना, नेगेटिव संकल्प करना, कितना वर्स हो सकता है, कितना बुरा हो सकता है, वो नहीं करते हम लोग। उन चिंता मणियों को आप शुभ चिंतक मणियाँ अपने शुभ चिंतन की शक्ति द्वारा, हमारे शुभ चिंतन, good thoughts, pure thoughts, powerful thoughts की शक्ति द्वारा परिवर्तन कर सकते हो। जैसे सूर्य की किरणें दूर दूर तक अंधकार को मिटाती हैं, जैसे सूर्य की किरणें दूर दूर तक अंधकार को मिटाती हैं, हमें पता है, ऐसे आप शुभ चिंतक मणियों की शुभ संकल्प रूपी चमक, चमक मतलब ये वाइब्रेशंस के परमात्मा बात कर रहे हैं। हमारी जो ऑरा होती है, हमारी जो तेज होता है आत्मा का, जो हमारे संकल्पों की शक्ति की purity की लाइट होती है, वह किरणें, चमक, वह किरणें विश्व में चारों ओर फैल रही हैं। इसलिए समझते हैं कि कोई स्पिरिचुअल लाइट गुप्त रूप में, प्रत्यक्ष रूप में तो आप देख नहीं सकते फिर स्पिरिचुअल लाइट को, तो कोई स्पिरिचुअल लाइट गुप्त रूप में अपना कार्य कर रही है। ऐसे कई आत्मा को महसूसता होती है कि कोई चेंजेस आ रहे हैं लाइफ में, मेरी लाइफ में चेंजेस आ रहे हैं, कोई ना कोई काम कर रहा है मेरे जीवन में। यह टचिंग अभी शुरू हुई है, आखिरी ढूंढते ढूंढते स्थान पर पहुंचेंगे। और वो स्थान कौन सा है? brahmakumaris सेंटर, माउंट आबू हो सकता है वो। तो जहाँ से हम वाइब्रेशंस फैलाते हैं वो ही हमारा सेंटर बन जाता है, चाहे वो हमारा खुद का लौकिक घर क्यों ना हो, वो भी ऐसी जगह बन जाती है जहाँ पे सारी आत्माएँ आना चाहती हैं, मिलना चाहती हैं और कुछ लेके जाना चाहती हैं स्पिरिचुअली। omshanti.